तो फ्रेंड्स आज बात करने वाला है ए वाला ऑडियो AMPLIFIER BOARD के ऊपर, जो बोर्ड है TPA3118। ये एक काफ़ी अच्छा Mono Amplifier board है। अगर आपको Mono Amplifier board का ज़रूरत है तो ये काफ़ी अच्छा एक बोर्ड है। प्राइस का बात कर लेते हैं, इसका लोकल मार्केट में आप लोग को 180 रुपीज़ में मिल जाएगा और ऊपर से भी आप इसको ऑनलाइन परचेस कर सकते हो। परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये जो बोर्ड है ये आप लोग को एक बहुत ही अच्छा खासा पावर आउटपुट देने वाला है। कितना आउटपुट देने वाला है? ये जो आप प्रॉपर वोल्टेज दोगे उस टाइम आप लोगों को यहाँ से 30 वाट का आउटपुट दे देगा और इसका जो मैक्सिमम आउटपुट आप लोग को मिलेगा वो है 50 वाट। मतलब एक 50 वाट का बहुत ही अच्छा खासा Mono Amplifier एक बोर्ड है, ठीक है। यहाँ से मिनिमम 30 वाट और मैक्सिमम इससे 50 वाट तक आउटपुट आप लोग को मिल सकता है। उसके बाद फ्रेंड्स आता है इसका वोल्टेज के ऊपर। यहाँ पे आप कितने वोल्टेज दे सकते हो, तो ये जो बोर्ड है इसके ऊपर आप 4.5 से 26 वोल्ट DC पावर सप्लाई दे सकते हो। तो यहाँ पे 26 वोल्ट दोगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पे 24 तक ठीक ठाक है और 19 वगैरह तो बहुत अच्छा खासा काम कर जाता है। तो आप यहाँ पे 19 पॉइंट, अ, जो समथिंग वोल्ट होता है एक लैपटॉप का एडाप्टर में, तो वो वोल्टेज बहुत बेहतर रहेगा इस बोर्ड के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये जो AMPLIFIER BOARD है एक class D type audio amplifier board है और एक Mono Amplifier board है। और मोनो और स्टूडियो के ऊपर आप लोग को कंफ्यूजन है तो ऊपर आई बटन में एक वीडियो आ रहा है, वो वीडियो देख के आप मोनो और स्टूडियो के जो कंफ्यूजन है वो बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर कर सकते हो। उसके बाद आते हैं फ्रेंड्स इसका कुछ प्रोटेक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे आप लोगों को over voltage, under voltage, over temperature, short circuit जैसा बहुत सारे यहाँ पर प्रोटेक्शन आप लोग को इस बोर्ड में देखने को मिलेगा। तो देखो फ्रेंड्स ये, ये जो बोर्ड है पीसीबी को आप उल्टा कर दोगे तो यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले आप लोग को, अ, लेफ्ट साइड में आप लोग को म्यूट करके पॉइंट मिलेगा। इस म्यूट वाला पॉइंट में आप एक पुश बटन लगाओगे तो पुश बटन को एक बार प्रेस करोगे तो पूरा सिस्टम म्यूट हो जाएगा, फिर पुश बटन को पुश करोगे तो पूरा सिस्टम फिर से चालू हो जाएगा। यहाँ पे जो देख सकते हो इनपुट करके है, तो यहाँ पे आप लोग को जो ऑडियो इनपुट देना है वो ऑडियो इनपुट यहाँ से देगा। तो फ्रेंड्स जो ऑडियो इनपुट देना है वो मोनो में देना है, ठीक है, तो ये क्लियर है। और इस तरफ आ जाओगे तो आप लोग को यहाँ पे आउट पॉजिटिव और नेगेटिव मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को एक स्पीकर लगाना है, जहाँ पे आप एक स्पीकर का पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइड को लगाने के बाद वो स्पीकर बहुत ही अच्छे से काम करेगा। उसके राइट साइड में आता है यहाँ पे पावर में, तो आप लोग को यहाँ पे डीसी पावर सप्लाई देना होगा। यहाँ पे 4.5 तो बहुत लो हो गया ना, तो 12 से, अ, 24 वोल्ट तक आप बहुत ही अच्छे से दोगे तो बहुत ही अच्छे से काम करेगा, मतलब प्रॉपर आउटपुट आप लोग को देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया बोर्ड। तो सबसे पहले आता है पावर सप्लाई। तो इस बोर्ड को पावर सप्लाई देने के लिए मैं ये वाला एक लैपटॉप का एडाप्टर का यूज़ कर रहा हूँ, जिसका वोल्टेज है 19.5 वोल्ट 3.33 एम्पियर।
आप यहाँ से अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया पावर सप्लाई का। यहाँ पे ऑडियो इनपुट देने के लिए मैं ये वाला Bluetooth Module का यूज़ करूँ और या ब्लूटूथ कार्ड का, ये भी बहुत ही अच्छा तरह से काम करेगा इसके साथ। और आपके पास ये वाला Bluetooth Module नहीं है, कोई बात नहीं, आप ये वाला Bluetooth Module यूज़ कर सकते हो। ऊपर से आपके पास Bluetooth Module है ही नहीं तो ऊपर से आप जो थ्री पॉइंट फाइव एम का जो जैक है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम को डिक्रीज़ और इंक्रीज़ मतलब वॉल्यूम को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे बी फोर्टी सेवन के का एक पोटेंशियल मीटर का ज़रूरत होगा। और फ्रेंड्स जो मोनो से स्टूडियो करने के लिए और स्टूडियो से मोनो करने के लिए यहाँ पे 47 के ओम्स का रेजिस्टेंस का ज़रूरत होगा यहाँ पे सर्किट बनाने के लिए। और फ्रेंड्स जो स्पीकर मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है, देख सकते हो, एक 8 इंच का सैमकॉन का एक 60 वाट मैक्सिमम आउटपुट का एक स्पीकर। इसका मिनिमम है, मतलब जो आउटपुट है वो है 40 वाट और मैक्सिमम है 60 वाट। मतलब ये जो स्पीकर है 8 इंच का है, देख सकते हो काफ़ी बड़ा और काफ़ी हैवी एक स्पीकर है। तो ये वाला स्पीकर इस मॉड्यूल के साथ बहुत ही अच्छा तरीके से चलना चाहिए, ठीक है। मतलब इसका भी आउटपुट वोल्टेज बहुत ठीक ठाक है और इसका भी आउटपुट देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है म्यूज़िक पावर 60 वाट मैक्सिमम, ठीक है। मतलब ये वाला काफ़ी अच्छे तरीके से काम करने वाला है। फ्रेंड्स ध्यान रखना यहाँ पे स्पीकर आप 8 इंच तक लगा सकते हो, कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पे जो पावर है, जो वोल्टेज है, उसको ठीक ठाक रखना चाहिए। नहीं तो आप 12 वोल्ट दोगे और 8 इंच का स्पीकर लगा दिया एकदम फोर्टी फिफ्टी वाट का, लेकिन आप लोग उतना अच्छा खासा आउटपुट आप लोग को नहीं मिल रहा है, तो वो है पावर का इशू, ठीक है। तो ये तो हो गया पूरा इंस्ट्रूमेंट। तो अभी सर्किट बनाने वाला है, ठीक है। तो चलो जो सर्किट है उसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो ऑडियो AMPLIFIER BOARD है, इसमें सबसे पहले मैं ऑडियो इनपुट का पॉइंट लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो हमारा Bluetooth Module है, यहाँ पे आप लोग को राइट, लेफ्ट और ग्राउंड देखने को मिलेगा। तो यहाँ से हम लोग को मोनो में कन्वर्ट करना है। तो मोनो में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे जो 47 के ओम्स का दो रेजिस्टेंस लेना होगा और दोनों साइड को यहाँ पे राइट और लेफ्ट में कुछ इस तरह से सोल्डरिंग कर देना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये वाला सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे सोल्डरिंग कर दिया। और तो अभी यहाँ पे दो वायर कनेक्ट करना है। कहाँ कहाँ कनेक्ट करना है? तो पहला वायर होगा यहाँ पे ग्राउंड में, जो देख सकते हो राइट लेफ्ट और ग्राउंड वाला, और दूसरा हो जाएगा रेजिस्टेंस से दोनों होके जहाँ पे शॉर्ट हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे दो वायर कनेक्ट कर लेते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड बहुत ही अच्छा तरह से यहाँ पे जो हमारा स्टूडियो से मोनो कन्वर्ट हो गया। तो अभी मैं डायरेक्ट यहाँ पे लगा सकता हूँ, लेकिन नहीं लगाऊंगा क्योंकि हम लोग को लगाना है बीच में एक पोटेंशियल मीटर वॉल्यूम को कंट्रोल करने के लिए। तो इसका भी कनेक्शन देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे तीनों पॉइंट में तीनों वायर कनेक्शन कर लेते हैं। तो पोटेंशियल मीटर का जो मिडिल वाला पॉइंट है ये हो जाएगा पॉजिटिव में, इनपुट पॉजिटिव में, और पोटेंशियल मीटर का जो लेफ्ट साइड वाला जो ब्लैक कलर का वायर लगा के रखा हूँ, ये वाला पॉइंट कनेक्शन हो जाएगा नेगेटिव में। तो इस दोनों वायर को सबसे पहले यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव में कनेक्शन कर लेता हूँ। तो देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे कनेक्शन कर लिया। तो अभी क्या करना होगा, अभी Bluetooth Module का जो पॉजिटिव वाला मतलब रेड कलर का जो वायर है जो रेजिस्टेंस से आया है, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे रेजिस्टेंस से आया है, तो ये वाला वायर कनेक्शन हो गया पोटेंशियल मीटर का एकदम राइट साइड वाला पॉइंट में।
और जो ब्लैक कलर का वायर है मतलब ऑडियो का ग्राउंड वाला जो पॉइंट है, ये वाला सीधा पोटेंशियल मीटर का ग्राउंड वाला पॉइंट में लग जाएगा। और आप डायरेक्ट यहाँ पे बोर्ड का नेगेटिव साइड में भी लगा सकते हो। तो चलो यहाँ पे दो बार कनेक्शन कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे जो ऑडियो इनपुट का कनेक्शन है कंप्लीट हो गया। यहाँ पे हमारा Bluetooth Module, यहाँ पे पोटेंशियल मीटर वॉल्यूम को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे बोर्ड है। तो अभी हम लोग को लगाना है हमारा स्पीकर। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो स्पीकर है, स्पीकर को ले लिया। स्पीकर में देख सकते हो यहाँ पे नेगेटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है। तो सिंपली से इस मतलब जो AMPLIFIER BOARD है यहाँ पर भी आप लोग को देख सकते हो आउट में यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव देखने को मिलेगा। तो सेम उसी तरह से स्पीकर का पॉजिटिव के साथ यहाँ पे आउट का पॉजिटिव और स्पीकर का नेगेटिव के साथ यहाँ पे नेगेटिव में कनेक्शन कर लेना होगा। तो चलो ये दोनों पॉइंट को यहाँ पे लगा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे जो स्पीकर का कनेक्शन बहुत ही अच्छे तरीके से हो गया। अभी लास्ट में हमारा पावर सप्लाई का, तो यहाँ पे मैं लैपटॉप का एडाप्टर यूज़ कर रहा हूँ। तो इस एडाप्टर में जो बाहर वाला सरफेस है, देखिए ये वाला पिन है, ठीक है, इस पिन में जो बाहर वाला सरफेस है ये वाला नेगेटिव है और जो अंदर वाला पिन आप लोग को शायद दिख रहा है, ठीक है, ये वाला जो अंदर वाला पिन है ये वाला पॉजिटिव का है। तो देख सकते हो यहाँ पे जो पूरा कनेक्शन है ये कंप्लीट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं पावर सप्लाई भी दे दिया। यहाँ पे देख सकते हो जो छोटा सा एलईडी जल रहा है यहाँ पे, इससे इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे पावर सप्लाई आ गया बोर्ड में। और यहाँ पे देख सकते हो जो Bluetooth Module है, Bluetooth Module भी ऑन है, बैटरी यहाँ पे लगा दिया और बीटी मतलब मोड में भी है और ए में मेरा लैपटॉप के साथ कनेक्ट भी किया है, ठीक है। तो चलो अभी एक एन सी सॉन्ग प्ले करके देखते हैं कितना अच्छा खासा आउटपुट हम लोग को मिल रहा है। तो फुल मिला के आपके घर में एक मोनो सेटअप करना चाहते हो इस बोर्ड के साथ और एक 8 इंच का 40 वाट का एक स्पीकर के साथ, तो बढ़िया रहेगा और क्वालिटी भी बहुत अच्छा खासा मिल रहा है। तो इस तरह से आप पूरा कनेक्शन कर सकते हो। अगर कोई डाउट है तो मेरे को इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो, ऊपर से भी कमेंट कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दो। तो आज का वीडियो कुछ यहाँ तक था। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, नहीं लगा तो फिर डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक क्यों कर रहे हो कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।